हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? अच्छे से हैं? चलिए आगे चलते हैं। मैं Hero Singh Rawat, PGT in commerce, department of school education Haryana. Eduset broadcasting के माध्यम से हम प्लस टू कॉमर्स में अकाउंटेंसी विषय में इशू ऑफ शेयर, अंशों का निर्गमन अध्याय पर चर्चा कर रहे हैं और आज हम चर्चा करेंगे जनरल प्रविष्टियां। जब शेयर्स इशू किए जाते हैं तो क्या जर्नल एंट्रीज होंगी, और दूसरा रहेगा प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, प्रारंभिक व्यय क्या होते हैं। चलिए अब हम आज के टॉपिक पर चर्चा शुरू करें। बच्चों आइए एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं कि अंशों को कैसे इशू किया जाता है, निर्गमित किया जाता है। क्वेश्चन है, Alpha company limited issue 10,000 shares of rupees 10 each payable as follows. Alpha company limited ने 10,000 अंश जारी किए हैं रुपीज 10 ईच, जो कि प्रत्येक 10 रुपए का है, पेएबल एज फॉलोज, जिसका भुगतान निम्न प्रकार से है। On application rupees 3 each, on allotment rupees 2 each, on first call rupees 3 each and on second and final call rupees 2 each. ठीक है बच्चों, कितने शेयर इश्यू करें? 10,000। एक समरी बना लेते हैं और ये समरी बनाना सीख लीजिए। Issued 10,000 shares of rupees 10 each. 10,000 share issue किए, 10 रुपए का एक है। ठीक है, 3 रुपए पहले एप्लीकेशन के, इसको मैं इस तरह से लिख रहा हूं, 3 plus 2 plus 3 plus 2 total 10। जो मैंने पहले ऐसे लिखा था 3 2 2 3 2 application allotment first call second, उसको यूं में लिख दिया। समझ में आ रहा है? This is application money, this is allotment money, this is first call money and this one is second and final call money. वही 10 हुए। अच्छा जी, आगे लिखा है all the shares were subscribed, सारे शेयर मांग लिए, सब शेयर का लोगों ने अप्लाई किया। You are required to prepare journal entries, आप जर्नल एंट्री बनाइए, and show the capital in the balance sheet, और जो कैपिटल है उसे बैलेंस शीट में कैसे दिखाएँगे, of the company, assuming, assuming मतलब मान लेना, assuming that all the sums due on allotment and calls have been received. जो भी राशि थी अलॉटमेंट पे और कॉल पे वो सब मिल गई, यानी ये तो सभी ने सब्सक्राइब किया और ये राशि भी दे दी, ये भी दे दी, ये भी दे दी, सबने दे दी, ऐसा कोई व्यक्ति। बच्चों अभी से if and buts, किंतु परंतु ना लगाएँ। शुरू शुरू में क्वेश्चन आसानी से शुरू करेंगे, आसान क्वेश्चन से। बाद में तो हम करेंगे यदि उसने ना दिया हो तो, उसने एडवांस दे दिया हो तो क्या करेंगे। हाँ, एक काम कर सकते हो, आपके मन में जितने सवाल पैदा होते हैं उनको एक कॉपी में दो तीन पेज की जगह बना लीजिए प्रॉब्लम्स की, वहां पे नोट करते रहिए और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। जो सॉल्व होते जाए उनको टिक लगाते जाना, जो बाद में बच जाए उसको आप पूछ सकते हैं। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन मेरा, ये समरी हो गई हमारी। सबसे पहले कौन सा पैसा आएगा? Application money. This one is application, याद है ना? आएगा तो पैसा आएगा तो क्या एंट्री होगी? क्या आपके हाथ में कैश में आएगा? बिल्कुल नहीं, वो तो बैंकों में जमा होगा। तो पहले बैंक में जमा होगा। अब बैंक रिसीवर है या गिवर है? जब पब्लिक पैसा देगी तो हमारा बैंक अकाउंट रिसीवर हुआ या गिवर हुआ? नेचुरल है, रिसीवर हुआ। तो बैंक रिसीवर है तो बैंक को क्या करेंगे? डेबिट। तो एंट्री बनेगी बैंक अकाउंट डेबिट, थोड़ा सा इधर बैंक अकाउंट डेबिट। ठीक है, कितना राशि आएगी? क्योंकि तीन रुपए प्रत्येक शेयर पे आएंगे और शेयर्स कितने? दस हजार। ऐसा तो है ही नहीं कि ना तो कोई ज्यादा एप्लीकेशन आई ना कम आई, क्योंकि पहला पहला क्वेश्चन है, सिंपल लेके चलेंगे दस ही मांगे और दस ही आए, ऐसा होता नहीं है, लेकिन शुरुआत तो ऐसे ही करेंगे ना। तो दस हजार शेयर्स पे पैसे आएंगे तो दस या तीस हजार रुपये आएंगे, तो यहाँ पे आएंगे थर्टी थाउजेंड रुपीज। ठीक, टू बैंक में पैसा आया, ओके, बैंक डेबिट। जब भी बैंक में पैसा आए बैंक प्लस करेंगे डेबिट, यानी बैंक को डेबिट करना मतलब प्लस करना। ये प्लस लिखना नहीं है, समझने के लिए ताकि आपको अभी समझ में आ जाए प्लस। ओके, किस बात का आया है? शेयर कैपिटल का, है कि नहीं? लेकिन शेयर कैपिटल का याद आया कि मैंने कहा हर स्टेप का नाम हमने अलग-अलग रखा है, नहीं तो मैं समझ में नहीं आएगा कहाँ है। तो पहला पैसा था एप्लीकेशन मनी, तो यहां लिखेंगे bank account debit to share application account, bank account debit to share application account. अब यहां मनी नहीं लिखेंगे, यहां अकाउंट लिखेंगे। और कितना रुपया आएगा? थर्टी थाउजेंड। ठीक, नरेशन क्या बनेगी? Share application money received on ten thousand shares at the rate of three each. ये लीजिए, शेयर एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड आ गया ना, share application money received on ten thousand shares at the rate of three each, तीन रुपए के हिसाब से, ठीक है, at the rate of rupees three each. Clear है? पैसा आया किस नाम से आया? एप्लीकेशन के नाम से। अब एप्लीकेशन मनी का काम हो गया पूरा, एप्लीकेशन को शिफ्ट कर दो शेयर कैपिटल। तो कैसे करेंगे? जो शेयर एप्लीकेशन डेबिट थी उसको करेंगे यहां पर क्रेडिट, नहीं क्रेडिट थी और इसको करेंगे यहां पे डेबिट, यहाँ क्रेडिट है ना, इसको डेबिट करेंगे। तो करिए share application, application account debit. लीजिए, जो क्रेडिट था वो डेबिट हो गया, डेबिट होने का मतलब कट गया। हालांकि ऐसे काटते नहीं है, जैसे आपने मैथ्स की बुक में देखा होगा, यहाँ प्लस सेवन है फिर यहाँ पे माइनस सेवन है, तो ऐसा काटने जरूरी नहीं होता, सीधा उसका जवाब जीरो हो जाता है, होता है कि नहीं? तो इसी तरह से यहाँ पर हम कट नहीं करेंगे, समझ जाएंगे कि ये कट गया। अगर कोई अकाउंट क्रेडिट है और फिर बाद में डेबिट हो गया तो आपस में कट गया, जीरो हो गया। कैसे जीरो हुआ? थर्टी थाउजेंड क्रेडिट है, थर्टी थाउजेंड में डेबिट कर रहा हूं, तो मेरा अकाउंट क्लियर हो गया। ठीक है बच्चे। टू किसमें शिफ्ट करेंगे बताइए? शेयर कैपिटल में। Yes, to share capital account 30,000। और नरेशन क्या लिखेंगे इसकी? Share application money transferred to share capital account. लीजिए, share application money transfer to share capital, खत्म। ओके, एंट्री क्या बन गई? वैसे तो दो बनी, लेकिन अगर दोनों का निचोड़ करूँ तो क्या बनी? एप्लीकेशन क्रेडिट है, एप्लीकेशन डेबिट है, ये तो कट ही गया, तो कट गया तो क्या बचा? Bank account debit to share capital. एक तरफ बैंक यानी एसेट्स बैंक हो गया इधर को, और दूसरी तरफ आपका शेयर कैपिटल हो गया था। ठीक, अब उसके बाद करेंगे हम नेक्स्ट एंट्री, यानी ये मेरी एंट्री नंबर हुई 1, ये हो गई सेकंड। अब मैं थर्ड एंट्री करूँगा। अब किस बात की करेंगे? फिर थर्ड के बाद हम फोर्थ करेंगे, ठीक है ना? ऐसे करके थर्ड करेंगे, फोर्थ करेंगे, फिर फिफ्थ करेंगे, सिक्स सेवन ऐसे करेंगे। चलिए थर्ड एंट्री करते हैं, यानी नेक्स्ट एंट्री क्या होगी एंट्री फिर? अब ये पैसा आएगा तो करो, क्या एंट्री होगी? Bank account debit to share application, नहीं नहीं आपकी एप्लीकेशन नहीं, आपकी अलॉटमेंट। तो क्या लिखेंगे? Bank account debit to share allotment account. Narration बनेगी share allotment, share allotment money received on 10,000 shares at the rate of rupees 2 each. ठीक, तो 10,000 शेयर्स पे आएगा 10 दूनी 20,000 रुपये।
यस बच्चे, क्लियर है? बीस हजार रुपये ठीक है बच्चों, आ गया। अब उसके बाद, उसके बाद क्या करेंगे बताओ? उसके बाद करेंगे हम इस पैसे को शिफ्ट करेंगे। जैसे हमने एप्लीकेशन को शिफ्ट कर दिया शेयर कैपिटल में, यानी उसने अपना काम पूरा किया तो शेयर कैपिटल। अब अलॉटमेंट ने भी अपना काम पूरा कर दिया उसको शेयर कैपिटल में, तो क्या एंट्री होगी? जो शेयर अलॉटमेंट क्रेडिट है वो क्या हो जाएगी? डेबिट। जैसे एप्लीकेशन क्रेडिट से डेबिट होगी, तो करो share allotment debit, share allotment account debit to किसमें? शेयर कैपिटल में, टू शेयर कैपिटल अकाउंट, वो ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है बच्चों, क्लियर हुआ? क्या कंफ्यूज हो रहे हैं? क्या कंफ्यूजन है? अच्छा ठीक कह रहे हो आप, कह रहे हैं कि सर ये एंट्री पहले क्यों नहीं करी, ये बाद में क्यों नहीं करी, यही है ना सवाल आपका। बताता, एक स्कूल है और एडमिशन कब होते हैं? अप्रैल। अप्रैल में प्रिंसिपल से पूछा जाए कि आपके स्कूल में कितने बच्चे होंगे, कितनी फीस आएगी, क्या प्रिंसिपल बता सकते हैं? नहीं, क्योंकि एडमिशन के ऊपर डिपेंड करता है कि कितने बच्चे एडमिशन लेंगे, ज़्यादा भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं। ये कंपनी दस हजार शेयर इशू करना चाहती है तो कैसे बताओगे कि कितनी एप्लीकेशन आएंगी? दस से ज़्यादा भी आ सकती है और कम भी आ सकती है और दस भी आ सकती है। तो अभी हम नहीं कह सकते कितनी एप्लीकेशन आएंगी, हम वेट करेंगे लास्ट डेट का, फिर बैंकों से कंफर्म करेंगे कितने लोगों ने अप्लाई किया है, क्या वो मिनिमम सब्सक्रिप्शन के बराबर या उससे ज़्यादा है कि नहीं है, ये सारी बातें ध्यान करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है दस के दस। तो पहली बार तो हम वेट करेंगे कि हमारे कितने शेयर होल्डर्स, सॉरी कितने एप्लीकेंट हमारे शेयर्स के लिए अप्लाई करते हैं। ठीक है बच्चों, अब मुझे पता चल गया कि दस हजार शेयर्स के तीस हजार रुपए। अब ये दो रुपए कितनों से आएंगे, क्या ये भी ज्यादा से आ सकते हैं? अब नहीं, अब जिनको एडमिशन ही नहीं मिला स्कूल में उनसे फीस कैसे आएगी? इसी तरह दस हजार शेयर्स को अगर हमने शेयर अपलोड किए हैं तो दस से ही तो आएंगे। हाँ, ऐसा तो हो सकता है कि कोई दस में से भी कोई ऐसा आ जाए जो पैसे ना दे, ना दे या लेट करे, ऐसा तो हो सकता है। और मैंने कहा था ना कि अभी किंतु परंतु वाले क्वेश्चन आप अपने लिखते रहिए, लिखते रहिए जो आपको पॉइंट्स आते हैं। तो बच्चे पहली बार हम वेट करेंगे। अब हमें पता है कि आइंदा तो दो रुपए का मतलब है दस हजार गुना दो बीस हजार आएँगे, फिर दस हजार गुना तीन तीस हजार आएँगे, फिर दस हजार गुना दो बीस, और मान के चलते हैं कि सबसे आएँगे। ऐसा हो सकता है, मैं ऐसा नहीं करा कि नहीं होगा, कि बिल्कुल ही ऐसा नहीं होगा कि कोई नहीं देगा, ऐसा भी हो सकता है, लेकिन फिलहाल मानते हैं पहला क्वेश्चन सिंपल कि सबने दे दिया। और वैसे भी लिखा हुआ था ना कि सभी ने पेमेंट करे, ऑल the, uh, share subscribed. तो देखिए अब जब हमें पहले से पता है कि इतने आएँगे तो बजाय रिसीव करने के पहले ड्यू कर देंगे। तो अब इसकी नरेशन बनेगी share allotment money due on 10,000 shares at the rate of rupees 2 each. लीजिए अलॉटमेंट मनी ड्यू हो गया, ड्यू, ड्यू माने दे है कि जब उसका समय आता है तो हम पहले ही ड्यू करें, ठीक है। और बाद में जब अपनी सॉरी अलॉटमेंट मनी आ जाएगा तो अलॉटमेंट, दैट्स ऑल क्लियर। अब देखिए इसमें शेयर अलॉटमेंट यहाँ डेबिट और यहाँ शेयर अलॉटमेंट क्रेडिट है, तो गौर करें तो ये दोनों आपस में कट गए। तो क्या एंट्री बची? Bank account debit to share capital, bank debit हो गया, शेयर कैपिटल क्रेडिट हो गया। यहाँ क्या बना था? बैंक डेबिट शेयर कैपिटल, यहाँ क्या बना? बैंक डेबिट शेयर कैपिटल क्रेडिट, ठीक। अब अगला सवाल आपका आता है कि इसे याद कैसे रखें। यही है ना प्रॉब्लम कि सर ये तो नहीं जच रहा, या तो इसको ऐसा कर देते या ऐसा कर देते, ये तो कंफर्म हो गया। अब इसे याद कैसे, देखिए बच्चों कैपिटल का कौन सा बैलेंस होता है बताओ? कैपिटल का होता है क्रेडिट बैलेंस। कौन सा होता है? क्रेडिट। जोर से बोलिए क्रेडिट, शाबाश। कैपिटल का बैलेंस होता है क्रेडिट। तो पहली बार कैपिटल क्रेडिट होगी, यहाँ पर हमने कैपिटल को क्रेडिट किया है, ये वाला। यहाँ भी गौर करो तो कैपिटल क्रेडिट हुई, ये कैपिटल क्रेडिट। तो जब एंट्री होगी ड्यू करने की तो कैपिटल क्रेडिट की जाएगी, ठीक है। तो अगर कैपिटल क्रेडिट होगी तो ऑटोमेटिकली जो बाकी बच गया वो डेबिट होगा, और बाद वाली एंट्री से तो समझ में आ जाएगा बैंक डेबिट टू अलॉटमेंट है तो अलॉटमेंट। अब जैसे इसके बाद मैं फिफ्थ एंट्री करूं, अब बताइए पांचवी एंट्री में पहले फर्स्ट कॉल ड्यू करेंगे, फिर रिसीव करेंगे, पहले रिसीव करेंगे फिर ड्यू करेंगे, या कुछ भी कर दो? कुछ तो नहीं, पहले ड्यू करें। तो ड्यू करने की एंट्री याद आई, कैपिटल पहले क्रेडिट होती है, तो यहाँ पर भी मैं कैपिटल को क्रेडिट कर दूंगा टू शेयर कैपिटल अकाउंट। लीजिए, जो कैपिटल यहाँ क्रेडिट हुई थी ये कैपिटल क्रेडिट हो रही है और ये कैपिटल क्रेडिट, देखिए तीनों जगह कैपिटल क्रेडिट हो। अब तो याद हुआ कैपिटल का बैलेंस होता है क्रेडिट और पहले कैपिटल क्रेडिट, तो शेयर कैपिटल क्रेडिट कितना भाई? Share first call money due on 10,000 shares at the rate of rupees 3 each. लीजिए अब 3 के हिसाब से ड्यू करेंगे और डेबिट क्या होगा? शेयर, बोलिए बोलिए, फर्स्ट कॉल अकाउंट डेबिट। और 10,000 शेयर है, 3 के हिसाब से 30,000 रुपये हो गए और ये भी 30,000 रुपये हो गए। क्लियर? सभी को समझ में आ रहा है बच्चे? ठीक है। अब उसके बाद सिक्स पॉइंट क्या होगा? सिक्स पॉइंट बताइए। अब ये फर्स्ट कॉल का पैसा आएगा ना, तो बैंक में आएगा, तो bank debit, bank account debit to share first call account. क्या नरेशन छोड़ दूं लिखना, बात बन जाएगी। क्या लिखेंगे? Share first call money received on 10,000 shares at the rate of 3 each. First call money received, तो 10 या 30,000 हो जाएगा बच्चे। और वही बात है, फर्स्ट कॉल से फर्स्ट कॉल कट गई, जो फर्स्ट कॉल डेबिट हुई थी 30,000, फर्स्ट कॉल क्रेडिट हो गई 30,000, कट गई। क्या एंट्री बची? Bank debit to share capital. यहाँ क्या बची? Bank debit to share capital. यहाँ क्या बची? Bank debit to share capital. और इसके बाद अभी इसमें जगह नहीं है, क्या आप एंट्री कर सकते हैं नेक्स्ट एंट्री को, या इसको मैं यहाँ मिटा दूं?
मिटा के चलें क्योंकि जगह की कमी है, तो अब मैं यहाँ पर अगर मिटा के चलता हूँ तो चलिए इसको याद रख लीजिएगा, या यहाँ पर कहाँ तक हो जाएगा, नहीं होगा नीचे। तो अगली एंट्री इसी प्रकार से होगी, शेयर कैपिटल ड्यू करेंगे तो कैपिटल क्रेडिट की जाएगी तो कैपिटल क्रेडिट होगी, और डेबिट क्या होगा, जहाँ शेयर फर्स्ट कॉल लिखा वहाँ क्या लिखा जाएगा, share second and final call, ठीक है। और फिर बाद में जब पैसे आएंगे तो यहाँ लिखा है bank debit to share first call, तो वहाँ क्या लिखेंगे बताइए, bank debit to share second and final call, और वो दस हजार गुना दो बीस हजार आ जाएगा, ठीक है। ये चार एंट्रीज होंगी, यानी टोटल मिला के सॉरी टोटल आठ एंट्रीज होंगी, दो एप्लीकेशन की, दो अलॉटमेंट की, दो फर्स्ट कॉल की और दो सेकंड एंड फाइनल। आठ एंट्रीज हो गई बच्चे, क्लियर है। चलिए अब हम करेंगे बैलेंस शीट में शो करना, ठीक है। तो बैलेंस शीट में कैसे शो करते हैं वो देखते हैं। देखिए इक्विटी एंड लायबिलिटी साइड में सबसे पहला हेडिंग क्या है, शेयर होल्डर्स फंड्स, और शेयर होल्डर फंड्स में number A share capital, B reserve and surplus और C money received against share warrants, जिसमें जो पहला ए पॉइंट है शेयर कैपिटल, उसके सामने पहले नोट में देखिए एक नंबर लिखा है। एक का मतलब है नीचे नोट्स टू अकाउंट्स में एक नंबर पर शेयर कैपिटल की डिटेल। अगर इस क्वेश्चन में रिजर्व एंड सरप्लस भी होता तो हम उसे दो नंबर लिखते, मनी अगेंस्ट शेयर वारंट्स भी होता तो उसे तीन लिखते, ठीक है। अब अमाउंट करंट ईयर सामने कितना लिखा है, एक लाख। अभी कैसे एक लाख आया इसकी डिटेल हम नोट्स टू अकाउंट्स में देखेंगे। देखिए आगे शेयर कैपिटल में देखिए नोट्स टू अकाउंट्स में सबसे पहले क्या आता है, इसे याद करते चलें, ऑथोराइज्ड कैपिटल, रजिस्टर्ड कैपिटल या नॉमिनल कैपिटल, तीनों में से एक ही बात है। ऑथोराइज्ड क्योंकि इस क्वेश्चन में ऑथोराइज्ड का जिक्र नहीं किया गया तो हम भी इसको उसी प्रकार से शो करेंगे, सिर्फ डैश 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 करके dash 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 equity shares of rupees dash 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 each. हमने अपना काम पूरा कर दिया। यदि हमें पता होता तो हम यहाँ पर ऑथोराइज कैपिटल लिख देते, ठीक है बच्चों। उसके बाद क्या है, इश्यूड कैपिटल। इश्यूड कैपिटल क्योंकि इस क्वेश्चन में पता है कि हमने टेन थाउजेंड शेयर्स इशू किए थे तो लिख दिया ten thousand equity shares of rupees, कितने रुपए का एक शेयर है, टेन रुपीज का, टेन ईच। तो कितना बन गया जब टेन थाउजेंड, टेन, वन लाख, और नीचे दो लाइन लगा दी। इसका मतलब है ये टोटल में नहीं आएगा, ये सिर्फ सौ पीस है। ऑथोराइज कैपिटल होती वो भी सौ पीस होती, इशूड वो भी सौ पीस। अब तीसरे उसके बाद आता है Subscribed capital. Subscribed capital में दो पार्ट होते हैं, subscribed and fully paid up capital, यानी सब्सक्राइब भी कर लिया और पूर्णतः पैसा भी आ गया। क्योंकि ये पहला क्वेश्चन है, इसमें हमने ऐसी कोई बात नहीं कही कि किसी ने पैसे नहीं दिए, ऐसी कोई कहानी तो नहीं बनी ना। सिंपल, सभी ने पैसा दिया है, तो ये subscribed and fully paid up capital part में आएगा। कितने शेयर्स थे? Ten thousand. Ten thousand equity shares of rupees ten each, total कितना हो गया? वन लाख। आगे ब्रैकेट में क्या लिखा है? Of the above shares dash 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 shares are allotted as fully paid paid up pursuant to a contract without payments being received in cash. तो क्योंकि ये तो है ही नहीं हमारे पास इस वक्त, इस क्वेश्चन में तो ऐसा कुछ नहीं, छोड़ दिया। अब आगे subscribed but not fully paid up capital, वो अभी है ही नहीं, तो चाहे आप इसे यहाँ पे शो ना भी करो। अगर पूरी कंपनी की बैलेंस शीट दिखानी है तब तो शो करना जरूरी है, नहीं तो यहाँ पर फिलहाल क्योंकि आप, अ, शेयर कैपिटल को शो करना चाहते हैं वो आप कर चुके, ठीक है। और इसमें सब्सक्राइब में तो कुछ है ही नहीं, बाकी सारा का सारा ब्लैंक चले, ठीक है, ओके। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो हमारा है प्रीमियम से संबंधित। उसको समझने से पहले हम एक बात को जानेंगे, हम शेयर्स को कितने प्रकार से इशू कर सकते हैं। देखिए, एक जो शेयर है मान लीजिए टेन रुपीज का है, ओके, कितने का है? दस रुपए का है। इसे आप दस रुपए का दस रुपए में बेच सकते रही, ठीक है, है कि नहीं? दस रुपए का शेयर दस रुपए में बेच दे, इसे कहते हैं इश्यूड एट पार, सम मूल्य पर। पार मतलब सम मूल्य, सम मूल्य पर निर्गमन। यस, क्लियर हुआ? सम मूल्य पर निर्गमन हो गया पार, यानी जब दस की चीज दस में बेचो, या पंद्रह की है तो पंद्रह में बेचो, बीस की है तो बीस में बेचो, उसे क्या कहते हैं? सम मूल्य। अब उसके बाद दस रुपए का अंश बारह या पंद्रह या अठारह या बीस, पचास, कुछ भी कहिए, पचास में बेचना।
दस रुपए का अंश दस से ज्यादा में बेचना, हाँ बेच सकते हैं। कंपनी दस रुपए के अंश को कितना ही महँगा बेच सकती है यदि लोग खरीदने वाले हैं तो। इसे कहते हैं इश्यूड एट प्रीमियम, प्रीमियम पर जारी करना, इश्यूड एट प्रीमियम, प्रीमियम पर जारी। किसे कहते हैं प्रीमियम पर जारी करना? जब दस का शेयर यानी जितने रुपए का शेयर है उससे महँगा बेचा जाए, अगर जनता खरीदने को तैयार है तो कंपनी बेच सकती है। इसे हम पूंजीगत लाभ कहेंगे। तो इस तरीके से ये कमा सकती है। ठीक है बच्चों, अब हम चलते हैं आगे। शेयर को हमने दस का दस में बेचा, दस का महँगा बेचा, एक बात रहेगी दस का कम में बेचना। कंपनी अधिनियम 2013 में शेयर्स को डिस्काउंट पे नहीं बेचा जा सकता, जबकि इससे पहले जो अधिनियम था इंडियन कंपनीज एक्ट 1956, उसमें शेयर्स को महँगा, सममूल्य पर और डिस्काउंट पर तीनों कंडीशन में बेचा जा सकता। लेकिन इस 2013 एक्ट में आपने पढ़ा था स्वेट इक्विटी शेयर्स, पढ़ा था ना कि स्वेट समतांश जो कर्मचारियों या डायरेक्टर्स इत्यादि संचालकों की मेहनत के बदले उन्हें शेयर्स दिए जाते हैं और वो उन्हें कई बार सस्ते भी दे दिए जाते हैं, तो वहाँ पर शेयर्स को डिस्काउंट पर बेच सकते हैं। तो अगर सवाल पूछा जाए कि कम डिस्काउंट पे शेयर बेचा जा सकता है, तो आप कहेंगे वैसे तो डिस्काउंट पे नहीं बेचा जा सकता, केवल स्वेट शेयर्स डिस्काउंट पर बेचे जा सकते हैं। क्लियर है? तो हमारे टॉपिक में दो ही चलेंगे, इशूड एट पार और इशूड एट प्रीमियम, या तो दस का दस में या दस का बारह। ठीक है बच्चों, चलें आगे। बच्चों अब हम करेंगे प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, प्रारंभिक व्यय। क्या होता है प्रारंभिक? कंपनी के प्रारंभ के समय किए गए आवश्यक व्ययों को जो कंपनी शुरुआत करते हैं तो उस समय कुछ खर्चे लगते हैं बच्चों। प्रारंभिक यानी आवश्यक व्ययों को प्रारंभिक व्यय कहते हैं। कंपनी के शुरुआत के समय जो खर्चे लगते हैं उन्हें हम प्रारंभिक व्यय कहते हैं। इसमें प्राय निम्न व्यय शामिल किए जाते हैं। कौन से? नंबर एक, कंपनी के रजिस्ट्रेशन के लिए विभिन्न प्रलेखों को तैयार करवाने तथा इन्हें छपवाने का व्यय।
आपने कंपनी का रजिस्ट्रेशन करवाना है, कंपनी रजिस्ट्रार के पास एप्लीकेशन भेजनी है, तो वो जो डॉक्यूमेंट्स तैयार करने हैं, अब आप समझ सकते हो कि वो डॉक्यूमेंट्स कोई आम आदमी तो भर नहीं सकता, तो कोई जैसे चार्टेड अकाउंटेंट या जिनको बहुत ज़्यादा तजुर्बा हो कंपनियाँ खोलने का, वो लोग भरेंगे, तो वो फ्री में तो नहीं भरेंगे, वो अपनी सेवाओं के बदले अपने चार्जेस तो लेंगे। तो उनको तैयार करवाना, पहले तो तैयार करवाना और फिर उसको छापवाने का, प्रिंट भी तो करवाना पड़ेगा, टाइप भी तो करवाना पड़ेगा, हैंड रिटर्न तो जाएगा नहीं। तो वो जो एक्सपेंसेस है वो आपके प्रारंभिक व्यय कहलाते हैं। क्लियर है? अगली बात नंबर दो, इन प्रलेखों पर चुकाई गई स्टाम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन की फीस प्रारंभिक है, क्योंकि इन जो डॉक्यूमेंट्स पर आप जो भी स्टाम्प ड्यूटी दोगे, जहां भी स्टैंप लगेंगे, स्टैंप लगेंगे, तो वो जो दोगे और रजिस्ट्रेशन करवाने की जो फीस दोगे वो भी प्रारंभिक व्यय है। ठीक है। तीसरा है कंपनी की प्रारंभिक पुस्तकों की लागत। शुरू में कंपनी को बहुत सारे रजिस्टर्स वगैरह खरीदना पड़ता है कि नहीं, तो वो जो खर्चा आता है उसे प्रारंभिक शुरू में खरीदते हैं, वो भी आपकी जो है उसकी जो लागत है वो भी आपका प्रारंभिक व्यय कहलाता है। ठीक है बच्चों। फिर आगे है अधिकृत पूंजी। आपने गौर किया था जो ऑथोराइज कहते थे कितने से खोली जाएगी कंपनी, यानी रजिस्ट्रेशन कितने से होगा, तो जितने से रजिस्ट्रेशन करवाओगे वहां पर बेटे उसकी ड्यूटी चुकानी पड़ती है, उसका भी हमें उसकी जो कुछ सरकार द्वारा निर्धारित राशि होती है, शुल्क होता है, वो हमें देना पड़ता है। तो अधिकृत पूंजी पर चुकाई जाने वाली ड्यूटी भी प्रारंभिक व्यय है। तभी तो, क्योंकि रजिस्ट्रेशन आप बहुत ज़्यादा से करवा दोगे तो आपके फालतू पैसे लगेंगे, तो आप पैसे फालतू ना लगाएं। जितने से कंपनी आप जितने की कंपनी आप उचित समझते हो कि आज कितना पैसा चाहिए, निकट भविष्य में कितना चाहिए, पूरे जीवन काल में कितना चाहिए, उतने से ही रजिस्ट्रेशन कराएं, क्योंकि इस पर भी तो हमें ड्यूटी देनी होती है, इस पर भी तो शुल्क देना पड़ता है, तो क्यों बिन बात का शुल्क दिया जाए। अब उसके बाद हम चलते हैं, यदि कंपनी का निर्माण, पांचवा पॉइंट है, यदि कंपनी का निर्माण किसी चालू व्यवसाय को क्रय करने के लिए किया जाए तो उस चालू व्यवसाय की संपत्तियों तथा दायित्वों का मूल्यांकन करने वाले अकाउंटेंट या मूल्यांकनकर्ता, जिसे वैल्यूअर कहते हैं, उसकी फीस भी प्रारंभिक व्यय है। मतलब हम मान लेते हैं हम एक ऑयल मिल बनाना चाहते हैं, तेल की मिल लगाना चाहते हैं, हमने पैसे भी इकट्ठे कर लिए। इतने में कोई व्यक्ति आया, कहता है सर हमारी तेल मिल ले लो ना आप, क्योंकि हम तो बेचना चाहते हैं, आप लगाना चाहते हो तो आप हमारी भी तेल मिल ले लीजिए। तो हमने सोचा बात तो ठीक है, विचार तो हमारा यही था कि तेल मिल लगाएंगे, और जब लगी लगाई मिल रही है तो बहुत सारे खर्चे कम हो जाएंगे। हमने कहा चलो बताइए कितने की है। उन्होंने कहा मान लेते हैं, उन्होंने कहा कि 5 करोड़ की है। अब यूं तो है नहीं उन्होंने 5 करोड़ कहा हम उन्हें 5 करोड़ दे देंगे, भाई वो तो अपना रेट बता रहे हैं, हम भी तो देखेंगे। तो हम ये जानना चाहते हैं कि 5 करोड़ की कैसे है, क्योंकि इसमें जमीन भी पाएगी, बिल्डिंग मिलेगी, फर्नीचर मिलेगा, मशीनरी मिलेगी, माल मिलेगा, है ना, ऐसी बहुत सारी चीजें होंगी। तो हम क्या करते हैं, या तो किसी अकाउंटेंट की ड्यूटी लगा देते हैं कि आप इसका हिसाब किताब बनाइए, या वैल्यूअर, जो लोग इस फील्ड में हैं, जो मूल्यांकन करते रहते हैं, उनका तजुर्बा ज़्यादा होता है, हम एक वैल्यूअर को लगा देते हैं कि आप हमें बताइए ये कंपनी मुझे कितने में खरीदने में फ़ायदा है। तो वैल्यूअर कुछ समय लगाएगा, कुछ समय लगाकर उसका कैलकुलेशन करेगा, इसकी ज़मीन इस भाव की होनी चाहिए, बिल्डिंग इस भाव की होनी चाहिए, फर्नीचर इस तरीके का रेट का होना चाहिए, मशीन क्योंकि पुरानी हो चुकी है तो आ, आज नई मशीन इतने की आती है तो इतनी पुरानी होने की वजह से ये इतने की होनी चाहिए। इस तरीके से वैल्यूअर हमें बताता है कि सर ये 4 करोड़ 50 लाख रुपए की ठीक है। देखिए उन्होंने कहा था 5 करोड़, मेरे वैल्यूअर ने कहा 4 करोड़ 50 लाख। अब क्लियर हुआ ना, मुझे 50 लाख का फायदा दे रहा है। अब हम जाके डील कर सकते हैं, भाई हम तो आपका बिजनेस 4 करोड़ 50 लाख में खरीदेंगे। नहीं सर नहीं, बहुत कम है, ओके हम तो 4.50 से ऊपर नहीं देंगे। सर आप कैसे कह रहे हो, मैं तो 5 करोड़ का बिजनेस आप 4.5 करोड़ कैसे कह रहे हो? ये लो, वो पूरी डिटेल हम दे देते हैं, ये हम बिल्डिंग इतने की मान रहे हैं, जमीन इतने की, इस तरीके से बच्चे हम उनके सामने जब पूरी डिटेल दे देते तो वो भी समझ जाते हैं कि ये पूरी स्टडी करके आए। तो बच्चे अगर एक वैल्यूअर ने मेरे 50 लाख रुपए कम करवा दिए तो वैल्यूअर को भी तो मैं कुछ फीस दूंगा, जो भी उसकी बनेगी, लाख दो लाख जो भी बनेगी, तो वो जो वैल्यूअर को पेमेंट होगा या अकाउंटेंट को पेमेंट होगा उसे भी प्रारंभिक व्यय कहते हैं। क्लियर हो गया कि यदि चालू व्यवसाय को खरीदा जाए तो उसके मूल्यांकन के लिए जो वैल्यूअर नियुक्त किया जाए या अकाउंटेंट नियुक्त किया जाए, उसका भुगतान, उसकी फीस भी प्रारंभिक व्यय। इस तरह से ये कुछ पॉइंट थे जो कि आपके प्रारंभिक व्यय को बताते हैं। ठीक है बच्चे, अब देखिए नोट, लेखांकन प्रमाप 26 अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 26 के अनुसार प्रारंभिक व्ययों को, जो प्रारंभिक जो ऊपर बताए प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस, इनको जिस वर्ष वे हुए हैं, जिस वर्ष हुए हैं उसी वर्ष इनकी संपूर्ण राशि सर्वप्रथम सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व अगर आपके पास इफ अवेलेबल, अगर अवेलेबल है, में से अप्लिकित कर देनी चाहिए। क्या कह गया मैं? मैं कहना चाहता हूं कि अगर प्रारंभिक व्यय है और दूसरी तरफ हमारे पास सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व है, तो बच्चे ऑटोमेटिकली आपको प्रारंभिक व्यय को सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व में से काट देना है, जैसे कि हमने इससे पहले एक क्वेश्चन भी किया था, ठीक है, और नहीं तो आगे भी समझाएंगे। ओके, तो इसको हम राइट ऑफ करते हैं। और by the way securities premium reserve हो कम और दूसरी तरफ हमारे एक्सपेंसेस जो ये प्रीलिमिनरी एक्सपेंस ये हो ज़्यादा। जैसे उदाहरण लेते हैं, हमारे प्रारंभिक खर्चे हो गए सत्तर हजार और हमारे पास सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व पड़ा है पचास हजार, तो पचास हजार तो काट लो, बीस हजार बच गए। अब क्या करें, तो इस बीस हजार को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में इसी साल डाल देंगे, यानी आगे नहीं ले जाए। जबकि पुराने अधिनियम में ऐसा नहीं था। पुराने अधिनियम में जो वर्ष ये खर्चा होता था इसे अगले कुछ वर्षों में राइट ऑफ करते थे, विशेषकर खासकर जैसे दस एक साल आमतौर पर इस तरह से चलता, ठीक है। लेकिन अब नए प्रावधानों के अनुसार हमें ये प्रारंभिक खर्चा पहले वर्ष में ही समाप्त करना है। तो ये आपको याद रखना है जब आप क्वेश्चन करें कि अगर आपके प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस हैं, दूसरी तरफ सिक्योरिटीज प्रीमियम है, तो आप उसमें से उसे एडजस्ट कर दीजिए। क्लियर है? अब चलते हैं आगे। तो ये आगे बता दिया, यदि परंतु यदि सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व से पूरी राशि अप्लिकित ना हो पाए पाई हो तो ऐसे में शेष राशि को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से अप्लिकित कर देना चाहिए। अब हम प्रिय बच्चों, समय को मद्देनजर रखते हुए हम इस लेक्चर को यहीं पर रोक रहे हैं और इससे आगे अगले लेक्चर में चर्चा की जाएगी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।